बच्चों, इससे पिछले वीडियो में मैंने आपको श्यामाचरण दुबे के बारे में बताया था तो आज हम उनके पाठ Upbhoktavaad की sanskriti के बारे में पढ़ेंगे। ये पाठ जो है इसका सार मैं प्रस्तुत करने वाली हूँ, आप पुस्तक में देखेंगे ये। तो Upbhoktavaad जो है एक, एक नई जीवन शैली है। लेखक के अनुसार भारतीय समाज जो है ये एक संक्रमण, अभी कोरोना वायरस का संक्रमण चल रहा है, लेकिन इस चैप्टर में लेखक कहते हैं कि एक संक्रमण के दौर से गुजर रहा है, हम एक दूसरे से इन्फेक्टेड हो रहे हैं। उसके पास क्या है वो मुझे चाहिए, चाहे मुझे उसकी कोई आवश्यकता है चाहे नहीं है। इसके कारण हमारी जीवन शैली बदल रही है, संस्कृति में बदलाव आ रहा है और इसका मुख्य कारण Upbhoktavaad अर्थात उपभोग करने के तरीकों को बताने वाला सिद्धांत। सुख, अब सुख की परिभाषा बदल गई है। लेखक कहते हैं कि वर्तमान में समय, समय में सुख की परिभाषा ही बदल गई है। भोग उपभोग को ही आज सुख माना जाता है। हम कितना भोग उपभोग कर रहे हैं उसी से लोगों का सुख आंका जाता है। किसी को कितनी शांति है जीवन में, कितनी सुगमता है, इसका कोई महत्व नहीं। किसके पास कितना आलीशान मकान है, गाड़ियां हैं, वो रोज़ होटल में भोजन करने जाता है कि नहीं, ये सब चीज़ें जो हैं इसी से तय किया जाता है कि कौन सुखी है और कौन सुखी नहीं है। तो वर्तमान समय में सुख की परिभाषा बदल गई है। भोग उपभोग, उपभोग के तरीकों से ही सुख जो है उसको निर्धारित किया जाने लगा है। और उत्पाद के प्रति हम इतने समर्पित हो गए हैं कि उत्पाद ने, प्रोडक्शन जो है, जो चीज़ें हैं, उन्होंने हमारे दिलो दिमाग को अपने वश में कर रखा है। अब उपभोग का बाजार आप देखिए, बाजार दो तरह का है। पूंजीपतियों के ने उपभोग की बहुत सारी वस्तुएं जो हैं वो उत्पादित कर दी हैं, जो पैसे वाले लोग हैं, कैपिटलिस्ट जो लोग हैं, और आम आदमी जो है उसके पास उन्हें खरीदने के अतिरिक्त और कोई विकल्प ही नहीं बचा है। हम दिन पर दिन हम भी अपने आप को सोचने लगते हैं कि अब हम अमीर हो गए हैं, हम ये खरीद सकते हैं, हमने अमेजन से क्या मंगवाया, हमने फ्लिपकार्ट पे क्या ख़रीदा, हम बाज़ार में गए तो हमने कितने की ख़रीदारी की, ये सब चीज़ें हैं। और लेखक कहते हैं कि ये सब चीज़ें जो हैं ये दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति है। अब दैनिक जीवन में एग्जाम्पल इसके लिए दिया लेखक ने, टूथपेस्ट चाहिए तो बाज़ार में भिन्न किस्म के टूथपेस्ट उपलब्ध हैं। अब हमें ये तय करना बड़ा मुश्किल होता है कि हम कौन सा ख़रीदें। मुंह की दुर्गंध से बचने के लिए माउथ वॉश भी चाहिए। तो अब देखो, पहले तो दतमन से काम चल जाता था, अब ब्रश चाहिए, उसके बाद टूथपेस्ट चाहिए, टूथपेस्ट है तो ब्रश चाहिए, ब्रश है तो माउथ वॉश चाहिए, माउथ वॉश है तो फिर और अलग से उसके लिए जीभ साफ करने के लिए चाहिए। तो और इसका अलग अलग ब्रांच है, अलग अलग जो ब्रांडेड है, ब्रांडेड चीज़ें हैं उसकी कीमत अधिक है और उसको ख़रीदने के लिए हम बेचैन हैं। साबुनों को ही देख लो, बाज़ार में इतने साबुन मौजूद हैं।
न केवल स्त्रियाँ बल्कि पुरुष भी इसमें पीछे नहीं है आजकल के समय में। उसके बाद अब देखो पिज्जा बर्गर की संस्कृति है। पहले लोग रोटी खाते थे, नाश्ता जलपान वगैरह करो, रोटी खाना है, कच्चा प्याज खाते थे। आज तो विभिन्न चीज़ें हम खाते हैं, पास्ता, पिज्जा, बर्गर और इसके साथ हम बहुत सारी बीमारियाँ लेकर भी आते हैं। उसके बाद है कि फ़ैशन की अब जो दुनिया है वो बड़ी रंगीन हो गई है। बाज़ार ने अपने उत्पादों को सामाजिक स्तर प्रदान करने के लिए फ़ैशन को बढ़ावा दिया है। जगह जगह बुटीक खुल गए हैं, नए नए डिज़ाइन के कपड़े, चमकीली वस्तुएँ, ये सब मिल गए, मिलने लगी हैं। लोग चार पाँच सौ की जगह लाख डेढ़ लाख की घड़ी पहनना भी पसंद।